Hello Friends, Welcome to my Channel, Moist Sir's Lecture आज मैं आपको Class 9 के Quadilitals Chapter का Exercise 8.1 का Question No. 5 आज हम लोग इसकस करेंगे ठीक है? देखिए, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज लास्ट में लाइक करना ना बूने ठीक है? Question No. 5 क्या कहता है? Show that if the diagonals of a quadilitals are equal and bisect each other at right angles then it is a square मतलब आपसे यह प्रूफ करवा रहा है कि आपको Show करना है कि किसी भी quadrilaterals के अभी आपके सामने मैंने figure बना रहा है ABCD देखिए, हमेशा एक चीज अधियान रखिएगा जिसको proof करवाते हैं मतलब आपसे यहाँ पर क्या proof करवा रहा है then it is a square आपसे square proof करवा रहा है तो आपको यहाँ पर square का ही figure बनाना हुआ ठीक है? जो चीज प्रूफ करवा रहा है इसका मतलब वही आएगी square proof करवा रहा है, मतलब square ही बनेगा तो आप उसी की shape बना लीजे पहले, ठीक है? तो देखिए, अब question का मतलब क्या है कि ऐसा quadrilateral अभी फिलाज में तो यह quadrilateral है क्योंकि four-sided closed भी का रहे मेरे लिए तो यह quadrilateral है तो इस quadrilateral के diagonals equal है bisect कर रहे है right angles पर तो आपको show करना है कि यह square होगा ठीक, कहने का मतलब इसने क्या क्या दिया है आपको एक तो AC is equal to BD आपको diagonals equal दी है, मतलब AC, BD के equal है और diagonals bisect कर रहे है, bisect मतलब AO is equal to OC and OD is equal to OB, ठीक है? at right angles, right angles का मतलब 90 degree पर, यहाँ पर यह 90 degree बना होगा है, कहने का मतलब यह कितने है और pendicular एक दूसरे के, clear? question समझ का रहा है, अब यह सारी चीज़े आपको given है तो अब आप prove कीज़े कि यह square होगा तो सबसे पहले हम क्या लिख लेते हैं? given, given में हमें क्या दिया है? AC is equal to BD, एक तो diagonals equal है diagonals bisect भी कर रहा है AO is equal to OC and OB is equal to OD ठीक है? AO, OC के, OB, OD के equal है और क्या given है हमें हमें यह भी दिया हुआ है कि angle AOD is equal to angle COD is equal to 90 degree वैसे तो हमें 4 angles दी है 90 यह भी 90 गया है, यह लेकिन sufficient है अगर हमने यहाँ दो भी लिखे हैं तो understood है कि 4 हुआ पर 90 degree पर ही bicep कर रहा है, ठीक है? तो चलिए, अब हमें proof क्या करना है? हमें proof करना है कि ABCD is the square हमें यह लेकि आना है कि ABCD जो है क्या है? square construction कुछ हुआ नहीं है तो जल्दी से proof देखेंगे फिल कि proof कैसे होगा? देखें सबसे पहले target set करते हैं अब नाम दो हमें यह square proof करना है मैंने सारी properties पहले ही बताई थी square proof करने के लिए हमें यह proof करना होगा कि इसकी सारी sides equal है और सारे angles 90 degree है अगर ऐसा हमने proof कर दिया तो यह square हो जाएगा क्योंकि rhombus की property होती है कि सारी sides equal है उसके angles 90 नहीं होते हैं अगर मैं इसकी सारी sides को equal प्रूफ करके फिर उसमें एक angle भी अगर मैंने 90 proof कर दिया देन इसा square तो देखिया अब उसी की तरफ चले है तो सबसे पहले से सारी sides को equal कैसे करते हैं आप मैंसे बहुत सारे बच्चों के comments आते हैं सारी sides को equal कैसे प्रूफ करते हैं तो वो ध्यान से देखिया आज मैं बता रहूं सारी sides को equal कैसे proof करते हैं ठीक है सारी sides को equal proof करने के लिए पहले से parallelogram proof कीजे क्योंकि parallelogram से at least opposite sides तो equal हो जाएगी उसके बास सारी हो जाएगी ठीक है इसमें क्या हो रहा है देखिए AO is equal to OC AO is equal to OC ठीक है कहां से आया AO, OC given है हमें दिया हुआ है OV is equal to OD OV is equal to OD ये दोनों कहां से आये given हमें ये दोनों चीजे given है और क्या given है ये वाला angle इसके angle की equal होगा क्यों है दोनों ही vertically opposite angle है angle AO is equal to angle COD क्या vertically opposite angle चाहे तो आप दोनों 90 भी लिख सकते हैं क्योंकि ये भी 90 है ये भी 90 है और vertically opposite एक ही बात है तो कौन सी इसमें property लग रही है आप आरम से देख सकते हैं side, angle, side clear है side, angle, side से दोनों triangles क्या है congruent हो रहा है therefore triangle AOB congruent to triangle COD by SAS congruency clear चलिए अब आगे देखते हैं अगर ये triangles congruent है तो क्या हो जाएगा यहाँ पर ये वाला angle इसके equal हो जाएगा हो जाएगा ये angle इसके equal होगा by CPCT और AB जो side है वो भी CD के equal हो जाएगी by CPCT तो मैं लिख रहा हूँ so angle OAB is equal to angle OCD एंगल OAB is equal to angle OCD and और क्या चीज़ एक और equal लिए हमने AB is equal to CD दोनों किस्से आएगे CPCT से CPCT से ये दोनों equal है AB और CD और angle this is equal to angle this लेकिन आप ध्यान से देखिए Converse of Alternate Interior Angles थियोरम आपने पढ़ी होगी ठीक है ये कोई भी दो lines है AB और DC और AC एक Transversal है तो ये angles जब equal है ये वाला angle इसके ये तो लेकिन Alternate Interior Angles है और अगर Alternate Interior Angles equal होते है तो lines are parallel कहने का मतलब अगर अगर angle OAB is equal to angle OCD है जो मैंने आपर प्रूफ किया है But these are alternate interior angles लेकिन ये तो कैसे angles है Alternate Interior Angles और Converse of Alternate Interior Angles थियोरम क्या पढ़ीं अगर ये angles equal होते हैं तो lines are parallel मतलब AV parallel to DC तो हम क्या लिखेंगे But these are alternate interior angles मैं इसकी बात कर रहा हूँ इनकी angles की side की निगर रहा angles equal है इसके बारे में लिखा है But these are alternate interior angles Therefore AV parallel to DC AV क्या है? DC के parallel हो गई अब आपको मैंने quadrilaterals में सबसे first video में पहली बताया था कि parallelogram की property कैसे proof की जाती है अगर एक किसी भी quadrilaterals की one pair of side equal है और parallel है then it is a parallelogram मतलब AV DC के equal है? Yes, यह रही और AV DC के parallel है? Yes, यह रही अब यह भी proof किया और क्योई भी one pair of side एक pair अगर equal भी है और parallel भी है किसी quadrilaterals का हमने proof कर दिया so ABCD is a parallelogram यह लिजे ABCD क्या proof हो गया? parallelogram proof हो गया यही हमारा target था समझ में आया? तो यहां पर यह proof हो गया आप क्या करेंगे? इसके आगे देखिए मैं यहां से given को भी रब कर देता हूँ क्योंकि हमें पता तो चली ही आए क्या given है? मैंने सब कुछ बना दिया फिगर में देखिए अब हमने यह proof कर दिया कि ABCD एक पहले लोग्राम है अभी आपके सामने किया अगर ABCD एक पहले लोग्राम है therefore AB is equal to CD and AD is equal to BC equation number 1 equation number 2 क्या? opposite sides of a parallelogram are equal ठीक है? क्योंकि opposite sides क्या होती है? parallelogram की equal होती है और equal होती है तो हमने क्या लिखा है? AB is equal to DC वो तो वैसे concurrency से भी आ रही थी और AD is equal to BC opposite side क्या हो जाए ही equal और मैंने ने first और second equation माल लिया ठीक है? अब देखिए कैसे भी मुझे एक adjacent side को और equal proof करना पड़ेगा क्योंकि अभी opposite side equal है अगर मैं कैसे भी एक adjacent side को और equal proof कर दूँ तो all the sides are equal उसे भी मैं समझाऊँगा आपको X ले करके कैसे? ठीक है? पहले इदर देखिए triangle AOD और triangle COD को congruent करके पहले इन adjacent sides को आप equal proof कीजिए ठीक? तो क्या लिखेंगे? Now in triangle AOD and triangle COD ठीक है? क्या-क्या इसमें concurrency के लिए हमें चाहिए? देखिए OD is equal to DO कहा सी आया? common OD और DO common है? इसमें यह की angle 90 है दो angle AOD is equal to angle COD बोथ हार 90 डिग्री angle AOD और COD 90 दिया था हमें और OA is equal to OC कहा सी आया यह चीज़? गिवन हमें यह गिवन है कि OA OC के equal है गिवन था तो कौन सी property लग रही है? side angle side SAS लग रही है यह हमने OD लिए side angle side SAS से congruent to triangle COD by SAS congruency SAS congruency से दोनों triangles congruent हैं और अगर यह दोनों triangles congruent हैं तो AD is equal to DC AD is equal to DC by CPCT CPCT से equal होंगे और मैं इसे क्या हमाल लेगा हूँ equation number third ठीक है? आप देखिए समझे सारी sides कैसे equal है ABCD के equal है 2 minute के लिए आप AB को X माल लीजे ठीक है? वैसे मैंने पहले अपनी एक video और post की थी उसमें मैंने ऐसे बता रखा है पहले आप वो भी देख सकते हैं AB is equal to CD AB को आपने X माल लिया और जबके AB CD के equal है तो CD भी कितनी हो जाएगी? X ठीक? अब देखिए यहां से AD is equal to BC AD और BC equal है लेकिन अभी हमें AD भी नहीं है हमारे पास और BC भी नहीं है छोड़ दिए AD is equal to DC AD is equal to DC और DC कितनी निकाली है? X अगर DC X है तो इसके इसाब से AD भी कितनी हो जाएगी? X और AD BC के equal है और AD X है तो BC भी कितनी हो जाएगी? X यह लिए यह आपको सम्झाने का तरीका था कि S सारी साइट से equal है ठीक है? From equation 1, 2 and 3 तीनो साइट सको और आप देखिए तीनो सारी equations को आप देखिए तो all the sides are equal समझ में आगया होगा? चली तो मैं इसे रख कर देता हूँ क्योंकि यह तो सिर्फ सम्झाने के लिए था आपको बताया लेकिन X समय ऐसे ले रहा नहीं है तो हम लेकिन लिखेंगे क्या? हम लिखेंगे from equation 1, 2 and 3 ऐसे ही लिखते हैं from equation 1, 2 and 3 तीनो equations से लेखा जाए तो यहाँ पे यह क्या implies करता है? कि AV is equal to BC is equal to CD is equal to DA ठीक है? हमें यह पता चलता है all the sides are equal clear? तो अब अब सारी sides equal हो चुकी है तो क्या बनाएगी तो rhombus अब rhombus के बाद square करना है square मतलब यहाँ पे vortex angle हमें एक angle कैसे भी 90 लाना पड़ेगा तो उसी की तरफ बढ़ेंगे तो देखिए फिर देखिए further end triangle triangle choose करिए चलिए vortex angle 90 लाना ही है यहाँ पे तो कौन-कौन से triangles लिए जाएंगे मैंने पहले भी बहुत बार बता चुका हूँ कि जब भी आपको यहाँ 90 लाना हो तो एक तो यह triangle लीजी ABD और एक ABC लीजी आप ठीक है? triangle ABD and triangle ABC clear? देखिए तो जड़ा ABD और ABC में कैसे हमने प्रॉपरिटी लगा लिए है? AD is equal to BC कहां से आया है AD is equal to BC? proved above हम पर यह prove कर चुके हैं कि ABCD एक पहले लोगराम है और पहले लोगराम है तो उसकी opposite sides equal होंगी ठीक? अच्या और क्या दिया है? AB is equal to BA कैसे? common AB और BA क्या है दूसरे के common? ठीक है? अच्या और क्या given है हमें? इसमें हमें ABD triangle में जो BD है यह diagonal वो AC के equal है question के starting में पहले लिखा था given था आपको कि diagonals are equal यानि कि मैं लिख सकता हूँ BD is equal to AC कहाँ से आया? given ठीक है? दिया हुआ था? तो देखिए कौन सी property लग रही है? तीनो ही sides चल रही है AD, AB और BD तीनो क्या लग रही है? sides रही है यहनिके SSS therefore triangle ABD congruent to triangle ABD लिए यहां से तो हम यहां से लेंगे BAC ठीक? BAC C by SSS congruency बात सवाइंगाई? BAC triangle यह वाला BAC और ABD यह triangle कैसे है? congruent है भाई SSS congruency और अगर यह congruent है तो यहां पर इनके जो angles होंगे यह वाले angles यह कैसे होंगे? equal होंगे बाई CPCT So, angle DAB is equal to angle ABC by CPCT ठीक है? DAB DAB angle जो होगा इसमे है वो ABC के एकवर होगा या CBA कुछ भी लिख लीजे एक ही बात है अच्छा भाई अब क्या करें? इसको अडाल देते हैं equation number 4 क्योंकि तीन equations पहले हो चुकी है अभी तो यह equal होए 90 का होए तो 90 कैसे करेंगे? वो देखिए अब angle DAB plus angle ABC is equal to 180 degree लेकिन इन दोनों का sum 180 होगा क्यों होगा? समय लीजे AD parallel to BC क्यों? parallelogram है जब parallelogram है तो opposite sides क्या होगी? parallel होगी हमने proof कर दिया ना ABCD पहले parallel होगा तो AD जो है वो BC के parallel होगा और AB क्या है? transversal मतलब ये angle plus ये angle दोनों angles का sum 180 by co-interior angles co-interior angles से जोनों का sum कितना होगा? 180 और जब 180 होगा लेकिन we have proved that both angles are equal हमने अभी ओभी उपर प्रूव किया दोनों angles equal होगा तो replace कर दीजे angle DAB plus angle DAB is equal to 180 degree कहां से आया? since from equation fourth fourth equation से आया ये उपर इसी लिए डाली थे मैंने इसको देखिए ABC को DAB से replace कर दिया क्या बना? twice of angle DAB is equal to 180 degree तो angle DAB is equal to 90 degree DAB कितना आगे angle? 90 degree ये रहा angle DAB ये 90 और एक rhombus में सारी sides तो पहली equal थी या एक rhombus में एक angle अगर 90 आगया तो all the angles are 90 सारे ही होगे है कैसे? सुनिए दो अगर DAB 90 है तो देखिए DAB ABC के एक वहले तो ABC 90 होगया ये वाला angle 90 होगया भी नो देट देट अपोज़ट एंगल और रॉंबस आर एक्वल रॉंबस के अपोज़ट एंगल होते है तो अगर ये एंगल 90 आया है DAB तो ये एंगल भी तो 90 होगा ये वाला DC भी और अगर ये 90 प्रूफ कर दिया अब ये भी ये रब ABC ये एंगल 90 प्रूफ कर दिया तो ये एंगल भी 90 होगा कहने का मतलब अगर किसी रॉंबस में एक एंगल 90 होता है तो all the angles are right angle 90 degree ही होते है और आपको पता ही square को प्रूफ करने लिए क्या करते है सारी sides को equal और सारे angles को 90 degree जो हम कर चुके है तो हम क्या लिखेंगे therefore ये वाला angle और लिखके दिखा दिजिएगा आप angle ABC is equal to angle सारे लिखती जिएगा है फिर angle ABC is equal to angle BCD is equal to angle CDA 90 degree तीनों ही angle हो जो बच गहे थे वो भी 90 और अगर चारों angle 90 है चारों sides पहले हमने equal दिखा दिए hence ABCD is a square ABCD क्या हो जाएगा square ये था square का proof जो हमने proof करना था कि diagonal is equal है by set कर रहा है 90 degree पर तो वो square ऐसे proof होता है ठीक है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूले और साथ में बेल आइकन पर टैप करना न भूले ताके आपको मेरी सारी वीडियो मिलती है धन्याद ताके थीजू